अलो दोस्तों स्वागत है आपका स्वोलुशा नजर में दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो के माधिम से ये दिखाने वाला इस तरह का इरर क्यों आता है और इसका क्या कारण है इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देके बले ही थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन आज आप लोग इस इरर के बारे में अच्छे से और सही तरीके से जान जाओगे चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्स्क्राइब करके बेल आइकन को परे जरूर करें दोस्तो उस इरर के बारे में जानने के लिए सबसे पहले हमें महाराश्टर इमारत वी तर बानकाम कामगार की ओपिसल वेबसाइट पर आना है और जैसे ही हम ओपिसल वेबसाइट पर आएंगे दोस्तों तो आप होता है इस बात को आप समझ ले तभी आप उस इरर के बारे में जान पाएंगे दोस्तों अगर बांधकाम कामगार अपना लेबर कार्ड बनाने के लिए पहली बार रेजिस्ट्रेशन कर रहा हो या फिर अपना फॉर्म रेनुवल कर रहा हो तब उस बांधकाम कामगार को चा का अपडेट कर सकता है लेकिन ये बदल स्रिफ मनजूर होने के पहले कर सकता है फॉर्म एक्सेप होने के पहले कर सकता है दोस्तों हम एक्टिव फॉर्म को फिर से अपडेट नहीं कर सकते क्योंकि दोस्तों एक्टिव फॉर्म में किसी भी तरह का हम बदल नहीं कर सकते बने रहे हैं दोस्तो update your contraction worker पर मैं क्लिक करता हूँ आप लोग भी इसी तरह से क्लिक कर लिए जैसे ही मैंने update your contraction worker registration पर क्लिक कर लिया है दोस्तो given details are not correction for updation इस error के बारे में जाननी के लिए दोस्तो मैं यहाँ पर active बानकाम कामगार का mobile number और active बानकाम कामगार का other number और active बानकाम कामगार का acknowledgement number फिल कर रहा हूँ मैंने active बानकाम कामगार की सारे details को फिल कर लिया है और आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर proceed to form पर जब मैं क्लिक करूँगा तो वो आपको error दिखाए देगा आप लोग भी चेक करके देख सकते दोस्तों आप लोग इस error को देख सकते हैं इसका मतलब यह हुआ हम active form में किसी भी तरह का कोई बदल नहीं कर सकते या फिर update नहीं कर सकते इसलिए यह error आता है दोस्तों जब तक आपका form प्रेंडिंग में होता है तब तक ही आप बदल यह update कर सकते हैं उसके बाद किसी भी तरह का form में update नहीं कर सकते वीडियो में दिखाई गई जानकारी अगर आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को like जरूर किया करें बस आप भी खुश रहिए और अपने पूरे परिवार को हमेशा खुश रगिए thank you